नमस्कार, वास्तु लिविंग में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। मैं हूँ विकास नांगिया। दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत में आप सभी को बताते हुए ये अत्यंत प्रसन्नता होती है कि वास्तु लिविंग को पाँच साल पूरे हो चले हैं। अब हम छठे साल की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। इस बीच हमारे साथ बहुत से नए दर्शक जुड़े हैं और समय-समय पर इन नए दर्शकों के हमें सुझाव आते हैं कि हम किन चुनिंदा विषयों पर बातचीत करें। उन्हीं में से एक को मद्देनजर रखते हुए आज हम पल्लवी जी से बातचीत करेंगे Mirror Effect and Vastu विषय पर। पल्लवी जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है और सबसे पहले पाँच साल पूर्ण होने के लिए आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारी बधाइयां।
शुक्रिया। शुक्रिया, आपको भी बहुत सारी बधाई और स्पेशली खास करके टीवी एशिया को और टीवी एशिया के दर्शकों को कि टीवी एशिया की हमेशा कोशिश रहती है कि अच्छी इन्फॉर्मेशन और सही जानकारी लोगों तक पहुंचाई जाए और वास्तुशास्त्र जैसे विषय की इतनी सारी जानकारी इसी टीवी चैनल के माध्यम से लोगों तक पहुंची हुई है, उसके लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया।
जी, इसमें कोई शक नहीं, ये पाँच साल का जो एक रिश्ता जो बना है वो आपके प्यार की वजह से ही बना है। एपिसोड दर एपिसोड हम बढ़ते रहे और अलग-अलग विषयों पर बातचीत करते रहे, जिसमें आपका भी इंटरेस्ट बना रहा और हमारा भी इंटरेस्ट बना रहा कि हम आ, कुछ आ, पल्लवी जी से अलग सीख पाएँ, कुछ अलग समझ पाएँ। Pallavi ji, mirror effect and vastu विषय के बारे में क्या कहेंगे?
वास्तुशास्त्र के अंदर घर की सजावट के साथ जुड़ी हुई छोटी-छोटी हर तरह की बातों का बहुत ज़्यादा महत्व है।
जी।
हमने काफ़ी टाइम से अलग-अलग तरह के लॉट के शेप, स्लोप, डायमेंशन, कलर्स वगैरह बहुत सारी चीज़ों पे बातें की है, लेकिन कई बार मिरर की वजह से फ़ायदा भी हो सकता है, मिरर की वजह से नुकसान भी हो सकता है और कई बार वास्तुशास्त्र की रेमेडी के तौर पे लोग मिरर को इस्तेमाल करते हैं ये समझ के कि इससे डायरेक्शन और डिग्री बदल जाएगी और नुकसान कवर हो जाएगा। लेकिन मैंने कई बार देखा हुआ है कि आधी अधूरी जानकारी आदमी को नुकसान पहुंचाती है। तो जिस रेमेडी के पर्पज़ से लोग मिरर को गलत समझ के इस्तेमाल करते हैं कि इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कई बार उससे ज़्यादा वो बढ़ जाता है।
जी।
तो वास्तु के अनुसार मिरर की इफ़ेक्ट को सही दिशा में सोच समझ के लगाने से आपको ये पता चलता है कि रेमेडियल तौर पे यूज़ करो या आप अपने शौक के लिए यूज़ करो, लेकिन उसका आपको कोई नुकसान नहीं होना चाहिए।
जी, मिरर तो बात स्पष्ट है, मिरर एक मेडिसिन की तरह है, अगर सही तरीके से सही एक बीमारी के लिए इस्तेमाल किया जाए तो उसका फ़ायदा हो सकता है, यदि आपको आधी अधूरी नॉलेज है तो नुकसान हो सकता है। पल्लवी जी, मिरर से किस तरह के वास्तु दोष हो सकते हैं इसके बारे में बताइए, और लाभ किस तरह के हो सकते हैं उसके बारे में बताइए।
वास्तुशास्त्र की प्रैक्टिस के दौरान मैंने जो मिरर की इफ़ेक्ट लोगों के यहाँ पे देखी हुई है और उससे जो वास्तुदोष खड़ा होता है वो देखा है, उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले बात है कि कॉमन आदमी जब अपने घर के अंदर मिरर को यूज़ करता है तो अमेरिका के स्ट्रक्चर के अनुसार ज़्यादातर एक शौक़ रहता है कि कोई भी घर में आप एंटर करोगे तो फॉयर के अंदर सबसे पहले राइट लेफ़्ट या सामने की वॉल पे मिरर को लगाया जाता है।
हम्म।
ये बात रेसिडेंशियल में भी होती है और कई बार कॉमर्शियल में भी आजकल दिखाई देती है।
जी।
तो अगर आपके घर के मुख्य द्वार के आसपास कहीं पे भी घर में दाखिल होने के साथ मिरर बना हुआ हो तो वास्तु के हिसाब से मिरर का जो इफ़ेक्ट है वो मिरर हमेशा एनर्जी को रिफ्लेक्ट करता है।
जी।
तो अगर हमने घर के फॉयर एरिया में कहीं पे भी मिरर लगाया हुआ है तो ऐसे घरों के अंदर कई बार पॉजिटिव एनर्जी आने के बजाय वो एनर्जी रिफ्लेक्ट कर देता है।
हम्म।
तो वहाँ पे होने वाले मिरर से घर के अंदर की सुख शांति और घर के अंदर छोटी मोटी परेशानियाँ ज़्यादातर दिखाई देती है, क्योंकि फॉयर का मिरर एक या दूसरे तरीके से आदमी को नुकसान करता है।
जी। पल्लवी जी, ये मिरर जो है फॉयर के अंदर हो सकता है छोटे साइज़ का हो और हो सकता है कि मिरर डोर हो, आ, दोनों मतलब क्या does the size matter over here कि भाई अगर सर छोटा सा शीशा है, आ, सिर्फ फैंसी लुकिंग मिरर है, आ, वो भी उतना ही नुकसान पहुंचाता था यदि वो बहुत बड़ा चार फुट का या छः फुट का बड़ा मिरर है।
आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। मिरर की साइज़ के साथ साथ आपने ये कहा कि मिरर डोर अगर बना हुआ हो तो उसका क्या इफ़ेक्ट हो सकता है।
हम्म।
तो जिस तरह से फॉयर के अंदर अगर आपने कोई भी मिरर लगाया हुआ हो, बिल्कुल बहुत ही छोटी साइज़ जिसको हम ये कह सकते हैं कि जैसे मिरर के बने हुए छोटे छोटे पीसीस कपड़ों पे बने हुए होते हैं, जो कि मिरर ईंच में हो, तो उससे नुकसान कम हो जाता है।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा कोई भी साइज़ का मिरर वो हमेशा नेगेटिविटी क्रिएट करेगा, क्योंकि मिरर का स्वभाव ये है कि वो चीज़ों को दुगनी कर देता है।
राइट।
कई बार इस चीज़ से फ़ायदा होता है, लेकिन एंट्रेंस डोर पे उसकी जो भी साइज़ है उसको मल्टीप्लाई बाय डबल करके आप उसको कैलकुलेट करते हो तो उसका नुकसान उतना ज़्यादा बढ़ जाता है।
हम्म।
तो मिरर और उसका रिफ्लेक्शन दोनों मिला के वो नुकसान को मल्टीप्लाई बाय फोर कर देते हैं, तो इसकी वजह से इमेज और ख़राब हो जाती है। और दूसरा सवाल था कि अगर घर का डोर मिरर डोर बना हुआ हो तो वो और ज़्यादा नुकसानदेह हो जाता है और ऐसे घरों के अंदर घर के ऑनर को बार बार बिजनेस के अंदर नुकसान और स्टेबिलिटी नहीं दिखाई देती, क्योंकि एंट्रेंस डोर जितनी देर तक गेस्ट एंट्रेंस बंद होता है उतनी देर तक हमेशा मिरर की जो इफेक्ट होती है वो नेगेटिविटी क्रिएट करने का काम शुरू कर देती है। तो दरवाजे के ऊपर मिरर का होना यानी कि मिरर डोर होना और फॉयर एरिया में मिरर होना, दोनों बड़ी कॉमन वास्तुदोष से रिलेटेड समस्या है और जिसकी वजह से मिरर इन दशाओं के अंदर नुकसान क्रिएट करता है।
जी जी।
उसी तरीके से ज़्यादातर लोग अपने बेडरूम के अंदर मिरर को लगाते हैं और किचन एरिया के अंदर मिरर का रिफ्लेक्शन करते हैं, जिसके बारे में उसके दोनों वास्तुदोष किस तरह से आदमी को इफ़ेक्ट कर सकते हैं और उसके लिए क्या सॉल्यूशन होना चाहिए उसके बारे में भी हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे।
जी पल्लवी जी, बेडरूम और किचन में मिरर का जो लोग प्रयोग करते हैं उस पर तो बातचीत करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। लेकिन ब्रेक से पहले फ्रंट डोर के ऊपर या फ्रंट में जो विंडोज़ होती हैं उस पर मैं थोड़ी आपकी प्रतिक्रिया चाहता था कि बहुत से लोग ऐसा होता है कि मिरर ना लगा के मिरर रिफ्लेक्शन की फिल्म्स लगा देते हैं कि सनरेज जो हैं वो मेन डोर से अंदर ना आए, प्रोटेक्शन सनरेज को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन उसका ग्लेयर ऐसा होता है कि बाहर से वो Mirror Effect देता है, अंदर से वो फिल्म का काम करता है।
प्रोटेक्ट करें।
इस तरह की जो फिल्म्स होती हैं जो विंडोज़ पे लगती हैं या ग्लास डोर्स पे लगती हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे?
वास्तुशास्त्र के अंदर अगर आप घर का main entrance door glass door बनाते हो तो अगर वो ओपेक ग्लास है या उसमें कुछ पेंटिंग है तब तक तो ठीक है, लेकिन कोई भी तरह की अगर उससे मिरर इमेज क्रिएट होती हो, पीछे आपने कोई भी तरह की उसमें फिल्म या कुछ भी ग्लेयर लगाया हो और आपको Mirror Effect होती हो या किसी भी वजह से वो ग्लास आपका रिफ्लेक्टेड हो, तो उससे नुकसान उतना ही पहुंचता है जो Mirror Effect की वजह से होता है। तो वास्तु के अनुसार घर के मेन एंट्रेंस डोर को मिरर इमेज वाला नहीं बनाना चाहिए। ब्लैक डोर बना के अगर आप रखते हो तो भी उससे मिरर रिफ्लेक्शन क्रिएट होना शुरू हो जाता है, तो वैसे तरह की भी इमेजेस नहीं क्रिएट करनी चाहिए।
जी दर्शकों, वास्तु लिविंग में लेंगे अब एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम पल्लवी जी से Mirror Effect and Vastu विषय पर बातचीत को जारी रखेंगे। आप जाएगा नहीं, देखते रहिए वास्तु लिविंग।